नमस्कार, आप सब साथियों का मैं पुनः स्वागत और अभिनंदन करता हूं मानसून की श्रृंखला में। जैसे कि आप हमारी क्लास देख रहे थे और आज मानसून की आप चौथी क्लास देख रहे हैं। पहली क्लास जिसमें मानसून का उद्भव आप सबको बताया गया और दूसरी क्लास में हमने मानसून की शाखाओं के बारे में बात की, हिंद महासागरीय मानसून कैसे भारत में आता है, बंगाल की खाड़ी अरब सागरीय मानसून में कैसे डिवाइड होता है, फिर हमने मानसून लौटता कैसे है, इसे मानसून प्रत्यावर्तन बोलते हैं, और फिर हमने पढ़ा शीतकालीन मानसून। और आज चौथा पार्ट हमारा है, इसे इस टॉपिक का नाम है प्री मानसून। आज जो टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं इस टॉपिक का नाम है प्री मानसून। प्री मानसून का मतलब है मानसून पूर्व की वर्षा। प्री मानसून का मतलब है मानसून पूर्व की वर्षा। प्री मानसून का मतलब मानसून पूर्व की वर्षा, यानी मानसून से पहले की वर्षा जो भारत में आती है उसको प्री मानसून के नाम से जाना जाता है। चलो देखो कहां कहां और किस किस तरीके से कहां पर प्री मानसून एक्टिव होकर वर्षा करता है। जरा फटाफट से इन सब क्षेत्र में आप गौर करेंगे और बहुत सुंदर तरीके से मैं आपको ये समझाऊंगा प्री मानसून। पहली बात तो ये जानो कि छोटा सा टॉपिक है, प्री मानसून होता क्या है। प्री मानसून का मतलब होता है कि जो मानसून आपका एक जून से भारत में प्रभावी रूप से वर्षा करता है, जो मानसून प्रभावी रूप से हमारे भारत में वर्षा करता है एक जून के बाद में, उससे पहले कुछ हल्की फुल्की मई के महीने में और मध्य अप्रैल में भी हल्की फुल्की हो सकती है, अप्रैल मई के महीने में स्थानीय चक्रवातों के माध्यम से, जैसे अरब सागर के या बंगाली खाड़ी के स्थानीय छोटे छोटे चक्रवात हैं, उन चक्रवात के माध्यम से हल्की फुल्की वर्षा होती है ना, और उन हल्की फुल्की वर्षा जब ये धरती पर आके यहाँ उस मुख्य मानसून के आने से पहले जो वर्षा होती है, और उसी वर्षा को हम लोग प्री मानसून के नाम से जानते हैं, अर्थात मानसून से पहले की वर्षा। ये मानसून कुछ इलाकों में, कुछ हिस्सों में तो बहुत ही पॉजिटिविटी देती है, यानी बहुत ही ज्यादा वहां पर सकारात्मकता आती है, उसे पॉजिटिविटी मिलती है, फसलों को लाभ होता है। लेकिन कुछ कुछ एरिए में बुरी तरह से सर्वनाश कर देती है। तो जहां पर मामला पूरा बिगाड़ देती है, मामला पूरा तहस नहस कर देती है, तो उस जगह के बारे में भी अपने जानेंगे, तहस नहस कैसे और किस प्रकार से कहां करती है, वो सारी बातें आज हम जानेंगे। भारत के अलग अलग स्थानों पर इसे अलग अलग नाम से जाना जाता है। देखिएगा, यहां पर एक राज्य है हमारे भारत का, और इस राज्य को जिस नाम से हम लोग जानते हैं ये नाम है असम।
देखिए प्यारे बच्चों, असम हमारे पास है। असम राज्य में मानसून से पहले ही एक वर्षा यहां हो जाती है। कब, कहां? असम राज्य में मानसून से पहले ही एक वर्षा यहां होने लग जाती है और वो वर्षा चाय की फसल के लिए बेहद लाभदायक है। ये जो वर्षा यहां होती है वो चाय की फसल के लिए बेहद लाभदायक होती है, इसीलिए इस वर्षा को चाय वर्षा के नाम से जाना जाता है। चाय वर्षा अर्थात इस वर्षा को टी शोवर के नाम से जाना जाता है। चाय वर्षा कैसे बोलेंगे? क्योंकि ये असम में चाय की फसल के लिए लाभदायक है, इसीलिए इसे चाय की वर्षा या टी शॉवर के नाम से जाना जाता है। लेकिन वहीं आप देखेंगे एक स्टेट जिसका नाम है डब्ल्यूबी। डब्ल्यूबी अर्थात आप देखेंगे पश्चिम बंगाल। ये पश्चिम बंगाल हमारे भारत का एक ऐसा राज्य है जहां पर चावल का मैक्सिमम प्रोडक्शन होता है, जूट प्रोडक्शन अच्छे लेवल पर होता है। इस पश्चिम बंगाल राज्य में जब बैसाख का महीना होता है जेठ से पहले, उस बैसाख के महीने में काल बनकर बंगाल की खाड़ी की कुछ स्थानीय पवनें यहां वर्षा करते हैं, तेज पवनों के साथ, तेज हवाओं के साथ, तो उसको काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है, काल बैसाखी। तो काल बैसाखी के नाम से इस वर्षा को जाना जाता है, जो बैसाख के महीने में यानी अप्रैल के इर्द गिर्द ये वर्षा करती है। इससे जब यहाँ पर फसलें जो है पूरी तरह से लोटपोट हो जाती है, चावल की फसल को नुकसान होता है। कई बोलेंगे सर चावल की फसल तो खरीफ में बोई जाती है अदर स्टेट्स में। ये एक ऐसा एरिया है जहां पर चावल बारहमासी चलता है, एनी टाइम चावल चलता है, और भी जो जूट जैसी फसलें बुरी तरह से नुकसान होने लग जाता है। और पश्चिम बंगाल में इस वर्षा को जिस नाम से जाना जाएगा, पश्चिम बंगाल में इस वर्षा को काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है। पश्चिम बंगाल में मानसून से पहले होने वाली वर्षा को किस नाम से जाना जाता है? काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है। ये लो जी काल बैसाखी आपके सामने है। ये बात कवर होती है और इसके बाद हम चलते हैं एक अगले स्टेट पर। यहां पर आपका एक राज्य है और इस राज्य का नाम है केरल। यहां पर आप देखेंगे एक राज्य हमारा, इसका नाम है केरल। जरा गौर से आप देखेंगे केरल राज्य के बारे में। केरल राज्य में वर्षा होती है लगभग मई के महीने में, और इस वर्षा से आम के फलों को अत्यधिक लाभ होता है। आम के फलों को अत्यधिक लाभ होने के कारण इस वर्षा को आम्र वर्षा के नाम से जाना जाता है।
इसको मैंगो शोवर के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि यह आम के फलों के लिए अत्यधिक लाभदायक होती है, इसलिए इसको मैंगो शोवर के नाम से जानते हैं। जबकि भारत में सर्वाधिक आम उत्तर प्रदेश में होते हैं, सर्वाधिक आम उत्तर प्रदेश में होते हैं। केरल राज्य में भी आम होते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में तो प्री मानसून से ज्यादा लाभ नहीं होता, हल्का फुल्का पांच दस सेंटीमीटर हो जाए तो वो कोई अलग बात है। जबकि केरल राज्य में जो वर्षा होती है आम्र वर्षा उसको कहा जाता है, प्री मानसून से होने वाली वर्षा। होगी प्री मानसून से वर्षा। चलिए, बहुत ही सुंदर बात। अब चलते हैं थोड़ा और ऊपर। यहां थोड़ा और ऊपर चलते हैं तो एक स्टेट हमारा इस प्रकार से आप देखेंगे, इस स्टेट को हम लोग कर्नाटक के नाम से जानेंगे। यानी ये वाला स्टेट जो आपने देखा, इस स्टेट का नाम है कर्नाटक। कर्नाटक कर्नाटक राज्य में एक फसल होती है जिसका नाम है कॉफी। कॉफी की फसल के लिए अत्यधिक लाभदायक होने के कारण इस वर्षा को, यहाँ जो प्री मानसून होता है, इसको कॉफी वर्षा के नाम से जाना जाता है। और इसका एक नाम और है, इसे चेरी ब्लॉसम भी कहा जाता है। यानी यहाँ पर जो होने वाली जो वर्षा है इसको किस नाम से जानेंगे? इसको चेरी ब्लॉसम के नाम से जानेंगे। चेरी ब्लॉसम भारत के कर्नाटक राज्य में होने वाली वर्षा है। चेरी ब्लॉसम भारत के कर्नाटक राज्य में होने वाली एक वर्षा है जिसको चेरी ब्लॉसम के नाम से जाना जाता है और इसे कॉफ़ी शावर के नाम से या कॉफ़ी की फसल के लिए लाभदायक है। देखिए, मानसून से पहले होने वाली जो वर्षा है यह भारत के असम राज्य में लाभदायक है, यह भारत के केरल राज्य में लाभदायक है। यहां पर आम्र वर्षा, यहां पर आम्र वर्षा होती है, इसके लिए लाभदायक है। और इसके बाद आप देखेंगे कॉफी वर्षा, कॉफी वर्षा कॉफी फसल के लिए लाभदायक होती है, इसलिए इसको कॉफी वर्षा या कॉफी शॉवर के नाम से जाना जाता है या इसको चेरी ब्लॉसम के नाम से जाना जाता है। अपने राजस्थान जैसे इलाके में विंध्याचल के ऊपर वाले भाग में ज्यादा ये प्री मानसून प्रभावी नहीं होता। किसी किसी स्थिति में कई बार अरावली के निचले हिस्सों में 10 सेंटीमीटर तक प्री, प्री मानसून से वर्षा केवल बांगड़ प्रदेश है, मेवाड़, हाड़ौती वगैरह एरिया में हो जाती है। कई बार चक्रवात जो आते हैं समुद्री तूफान बनकर आते हैं तो वो हमारे उत्तर भारत में प्रभाव डालते हैं। जैसे थोड़े दिन पहले, अभी एक दो साल पहले ताउते नाम से तूफान 2022 में ताउते के नाम से आया था, ताउते। इसी तरह से ताउते के साथ साथ जरा बात करते हैं, एक ताउते नाम से आया था और उससे पहले हुदहुद नाम से भी एक तूफान आया था, हुदहुद के नाम से, एक कैटरीना के नाम से तूफान आया था। ये क्या है, इन चक्रवातों की प्रकृति को देखते हुए इनके नाम तय पहले से कर देते हैं कि आने वाले तूफान है वो किस नाम से जाने जाएंगे, हुदहुद के नाम से जाने जाएंगे या ताउते के नाम से जाने जाएंगे। तो वो तूफान अलग मुद्दा है, क्योंकि वो तूफान जब आया था वो भी मई के अंदर ही आया था, तो राजस्थान में उससे भी देखो काफी वर्षा उस टाइम हो गई थी। तो एक बार पूरा हरा भरा इलाका पहले ही हो गया था, मानसून आने से पहले ही काफी मानसून ओ, ओ इस तरह हो गया था। कई बार कुछ स्थिति ऐसी होती है कि मानसून बिगड़ जाता है तो वो प्रभाव पड़ता है, एल नीनो प्रभाव होता है। अल नीनो भी बोल सकते हैं, एल नीनो भी बोल सकते हैं। एल नीनो का मतलब वैसे बालक ईसा मसीह होता है, स्पेनिश भाषा का ये वर्ड है। मैं आपको हल्के स्तर पर बताऊं, देखिए आपके सिलेबस में ज्यादा इसका है नहीं, इफेक्ट स्पेशल पूछे जाते हैं ये। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के पेरू देश की तटरेखा पर, दक्षिणी प्रशांत महासागर में, पेरू देश की तटरेखा पर दक्षिणी प्रशांत महासागर में अल नीनो एक हॉट विंड है, गर्म जल धारा का उद्भव होता है। हर पांच सात साल बाद इसका प्रभाव पड़ता है और ये उद्भव उसका होता रहता है। जब हिंद महासागर में हॉट विंड चलती है तो टेम्परेचर वहां का बढ़ जाता है, उससे सॉरी प्रशांत महासागर में इसका तापमान बढ़ता है तो हिंद महासागर में भी इसका तापमान बढ़ जाता है। और उससे फिर क्या होगा, ठीक उसी समय हिंद महासागर में भी तापमान ज्यादा होगा, अपने भारत में भी तापमान ज्यादा होगा, तो तापमान वायुदाब की स्थिति सेम बन जाती है। फिर वो क्या है हमारा मानसून, तो तब एक्टिव होगा ना जब हिंद महासागर में तापमान कम होगा और वायुदाब ज्यादा होगा, तो तापमान वायुदाब की स्थिति बिगड़ जाती है। इस वजह से एल नीनो प्रभाव यहाँ डालता है। यानी एल नीनो से क्या प्रभाव पड़ेगा, एल नीनो से प्रभाव ये पड़ेगा कि भारत का मानसून कमजोर पड़ जाता है, बस ये याद रखना। हर पांच सात साल बाद एक बार एल नीनो का प्रभाव पड़ता है। एल नीनो का अर्थ बालक ईसा मसीह होता है, वैसे स्पेनिश भाषा से देखें तो। और बाकी एल नीनो हॉट विंड का नाम है, एल नीनो हॉट विंड का नाम है। तो लाडलो छोटा सा टॉपिक था जिसका नाम था प्री मानसून, आपके सामने कवर है। और अब फिर मिलेंगे और आप सब विद्यार्थियों को आने वाले शिवरात्रि पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। शिवरात्रि पर्व को पर आप बढ़िया से भगवान शिव की अर्चना आराधना कीजिए, रुद्राभिषेक कीजिए, अच्छे से आपकी जैसी आस्था है उस प्रकार से अपनी आस्था को बनाए रखें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।